बात जब kitchen की आती है तो सबसे पहले याद आती है माँ की और माँ के हाथ के बने खाने की। Hello everyone, welcome back to pooja style corner. आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है क्योंकि आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अपना Kitchen Tour. एक औरत अपनी लाइफ का सबसे ज़्यादा वक्त अपने kitchen में ही बिताती है तो kitchen को बहुत ज़्यादा फंक्शनल और सुंदर होना चाहिए। यही सोचकर मैंने अपने kitchen को organize और decor किया है। मेरा जो kitchen है पूरी तरीके से non modular kitchen है, जिसकी वजह से पहले मुझे इसे organize करने में बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती थी। बट इस एक साल में मैंने बहुत सारी चीज़ें सीखी है। कुछ ऑर्गेनाइजर्स का यूज़ करके मैंने अपने kitchen को बहुत अच्छी तरीके से organize किया है। यदि आपका kitchen भी non modular है और आपको इसे डेकोरेट करने में या organize करने में प्रॉब्लम होती है तो हो सकता है इस वीडियो से आपको कुछ हेल्प मिल जाए, तो आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। आज का ये वीडियो मैं अपनी मम्मी को डेडिकेट करती हूँ ताकि जब भी ये वीडियो मम्मी देखे तो उन्हें लगे कि अब उनकी बेटी अपने घर को और अपने kitchen को संभालना सीख गई है। यदि ये वीडियो देखकर आप अपने kitchen में कुछ भी इम्प्लीमेंट करते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरीके के home decor DIY videos देखने के लिए। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है मेरे kitchen का एंट्रेंस और आप देख सकते हैं यहाँ पर दो डोर है। तो ये वाला जो डोर है जब आप यूज़ करते हैं जब आप घर में ही हैं, और यदि आप बाहर से आ रहे हैं तो आप डायरेक्ट kitchen में भी आ सकते हैं। तो ये वाला एक डोर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यूज़ कर रखा है, यहाँ पर हैंग कर रखा है ब्लैक कर्टन। तो यहाँ पर जो मैंने ब्रिक वॉलपेपर लगाया है जो काफ़ी अच्छा लगता है। इधर की साइड पर भी मैंने पूरा वॉलपेपर लगाया है जो मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगी। तो, तो ये वाला जो कर्टन है ये ब्रिक वॉल से बहुत अच्छे से मैच हो रहा था एंड बहुत ही अच्छा लग रहा था। एंड यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है यहाँ पर मेरे सारे बर्तन रखे हुए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने सारे जो कड़ची है, सरिया है, घिसनी है, चिमटी है, ये सारी चीज़ें हैंग कर रखी है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला एक ऑर्गेनाइज़र मैंने यूज़ कर रखा है जहाँ पर मेरे चकला, बेलन एंड ये जो अपना चॉपिंग बोर्ड है ये आराम से हैंग हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें सिस्टमेटिकली यहाँ पर आ, मैंने हैंग कर रखी है।
तो उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर नीचे की साइड पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मैंने स्टूल रख रखा है। कई बार आपको kitchen में से ऊपर की साइड से सामान निकालना होता है तो मैंने यहाँ पर एक स्टूल रख रखा है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक स्टील, स्टेनलेस स्टील की रेक है जहाँ पर मेरे सारे बर्तन आ जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी सारी जो तपेलियाँ हैं एंड उसके बाद यहाँ पर मेरी सारी जो थालियाँ हैं, जो इंडियन kitchen होते हैं वहाँ पर ज़्यादातर इसी टाइप की थालियाँ यूज़ करते हैं। जो बाकी जो चीनी वगैरह की जो क्रॉकरी वगैरह होती है वो जब कोई गेस्ट आते हैं तभी यूज़ हो पाती है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेट्स है, छोटी प्लेट्स है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आराम से आ गई है। तो सारे बर्तन मेरे इसी रेक में आ जाते हैं। उसके बाद हम आते हैं इधर की साइड पर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना जो तवा है यहाँ हैंग कर रखा है, ये काफ़ी भारी है तो इसके लिए मुझे प्रॉपर स्पेस नहीं मिल रही थी। तो यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर एक यहाँ आप देख सकते हैं बहुत बड़ा जो कील है ऑलरेडी यहाँ पर लगा हुआ था, तो मैंने इसे यहीं पर हैंग कर दिया है। नीचे की साइड पर आप देख सकते हैं इसमें मेरे सारे नाइफ, कैंची, लाइटर, स्पेचुलास वगैरह सारे इसमें आ गए हैं। उसके बाद हम आते हैं इस कॉर्नर पर। तो ये मेरा काफ़ी फेवरेट कॉर्नर है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे सारे स्नैक्स रखे हुए हैं, सारे ड्राई फ्रूट्स रखे हुए हैं, नमकीन रखे हुए हैं। तो ये एक्चुअली मैंने यहाँ पर बना रखा है स्नैक्स कॉर्नर। तो ये मैंने DIY किया था जो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है, MDF पे बना हुआ है। एंड ये एक डाइट ना हो पाएगा ऑब्वियसली, मेरे kitchen में यदि आप आ रहे हैं तो आप डाइट नहीं कर सकते, आपको यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें खाने के लिए मिलेगी। एंड यहाँ पर लिखा हुआ है ईट, <laughs> तो खाना है, kitchen है तो खाना है। तो यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें इस तरीके से, इस तरीके के ग्लास कंटेनर्स में आ, सारी चीज़ें रख रखी है जो काफ़ी विजिबल है, तो आपको आसानी होती है कोई भी चीज़ लेने में। और यदि आप कोई चीज़ ले रहे हैं या किसी को सर्व कर रखे हैं तो यहाँ पर मैंने एक ट्रे रखी हुई है जो काफ़ी सुंदर लगती है। तो ये वाला एरिया इस तरीके से कुछ दिखाई देता है। एंड इधर की साइड पर आप देख सकते हैं मैंने ये DIY सीढ़ी बनाई हुई है, क्योंकि कई बार होता है हमारे हैंड टावल हमें नहीं मिलते, पूरे kitchen में ढूंढने के बाद किसी कोने में पड़े रहते हैं। तो ये एक DIY मैंने किया है जो मुझे काफ़ी हेल्पफुल लगा है। तो यदि आप भी अगर अपने हैंड टावल से परेशान हैं तो इस टाइप से आप अपना एक सीढ़ी बना सकते हैं छोटा सा, और अपना हैंड टावल यहाँ पर लगा सकते हैं। एंड नीचे की साइड पर आप देख सकते हैं अभी इसमें मैंने अपना दही जमा रखा है, मॉर्निंग में ही मैंने जमाया था, तो यहीं पर है वो।
और उसके बाद हम आते हैं ऊपर की साइड पे, क्योंकि मेरा kitchen non modular है तो यहाँ पर कोई पेंट्री नहीं है या कोई भी ऐसी सेल्फ मुझे नहीं दी गई है तो मुझे इन्हीं को यूज़ करना होता है। तो आप ऊपर की साइड पर देख सकते हैं मेरी सारी दालें हैं, सारे मसाले हैं। यदि आपको नहीं पता तो मेरे जो पापा है वो फॉर्मर है, तो मेरे यहाँ जो भी चीज़ें आती है बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आती है, तो इसीलिए मुझे ज़्यादा बड़े कंटेनर्स को यूज़ करना पड़ता है। तो ये वाले कंटेनर्स तो फ़िलहाल ये छोटे हैं, मैंने बड़े-बड़े कंटेनर्स में सारी दालें भर रखी है, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगी। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर, तो ये मेरा थ्री बर्नर स्टोव है, आप देख सकते हैं एकदम चमक रहा है क्योंकि मैंने रिसेंट ही इसे बहुत अच्छी तरीके से क्लीन किया है। हमेशा ऐसा नहीं होता है कि आपकी हर चीज़ नीट एंड क्लीन हो, kitchen है गंदा तो होगा ही। उसके बाद हम आते हैं इस विंडो पर, तो आप ये विंडो कलरफुल सी विंडो देख रहे हैं, बहुत ही यहाँ से नेचुरल लाइट आता है। मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ। तो यहाँ से बहुत नेचुरल लाइट आती है, बाहर का व्यू देखने को मिलता है। तो ये डायरेक्ट यहाँ से आप रोड देख सकते हैं। तो इसलिए मैंने ये जो पेपर है मैंने लगा रखे हैं ताकि बाहर से कोई भी चलता फिरता इंसान अगर दिखेगा तो हमें थोड़ा सा डिस्टर्बेंस भी होता है और आप खाना बनाते हैं तो थोड़ा सा हेजिटेशन भी होता है। इसलिए मैंने यहाँ पर इस तरीके से कलर पेपर्स यहाँ पर लगा दिए हैं ताकि कोई भी बाहर से आपको अंदर ना देख पाए। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई चिमनी नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, या मैं कोई सब्ज़ी वगैरह बनाती हूँ जिसकी वजह से आ, बहुत प्रॉब्लम होती है। तो ये वाला एक एग्जॉस्ट फ़ैन हमने अभी रिसेंट यहाँ पर kitchen में ऐड किया है, क्योंकि यहाँ मनावर की गर्मी यदि आप एमपी से है तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। उसके बाद आप ऊपर देख सकते हैं यहाँ पर एक वॉल क्लॉक है जिसमें मैं मेरे और कोको के बहुत सारे फ़ोटोज़ हैं ये। उसके बाद हम नीचे की साइड पर आते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आ, कोने में एक चेस्ट ऑफ ड्रॉअर छोटी सी रख रखी है जिसमें रबर बैंड वगैरह रखे हुए हैं जो बहुत काम आते हैं। कई बार ऐसा होता है कि कुछ चीज़ें हैंडी होती है तो हमें मिल जाती है, अदरवाइज़ अगर हमने किधर रख दी तो हमें टाइम पर वो चीज़ें मिलती ही नहीं है। एंड यहाँ पर ब्लैक पेपर एंड सॉल्ट का आ, इस तरीके से मैंने ये छोटे-छोटे कंटेनर्स रखे हुए हैं एंड ये डेकोरेशन कर रखा है। ज़्यादातर चीज़ें मैं यहाँ पर नहीं रखती हूँ, इसे खाली ही रखती हूँ। कई बार हम खाना बनाते हैं तो अगर कंटेनर्स वगैरह मैं यहाँ रख दूँ, टी शुगर के कंटेनर पहले मैंने रख रखे थे यहाँ पर, तो वो बहुत जल्दी गंदे हो जाते थे, इस वजह से मैंने उन्हें हटा दिया है। तो वो मैंने कहाँ रख रखे हैं वो मैं आगे आपको दिखाती हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर आते हैं, ये मैंने यहाँ पर रख रखा है मिक्सर ग्राइंडर, जो मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मुझे हर एक डिश में इसकी ज़रूरत पड़ती है, इसलिए मैंने इसे यहाँ पर रखा है ताकि यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लग वगैरह लगाने के लिए दिया हुआ है। उसके बाद हम इधर की साइड पर आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने सारे स्पून्स वगैरह लगा रखे हैं। एंड ये वाला जो होल्डर है, इसे काफ़ी लोगों ने पसंद किया है। ये मैंने DIY किया है, इसका लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी मसालेदानी है, सारे मसाले हैं इसमें जो मैं डेली यूज़ कर सकती हूँ। एंड उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं अचार रखा हुआ है, एक आम का अचार है और एक नींबू का अचार है जो मुझे काफ़ी पसंद है। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ डेकोरेशन वॉल हैंगिंग मैंने लगा रखे हैं। <laughs> अब ये वाला थोड़ा उल्टा हो गया है तो आप इसे थोड़ा सा सीधा कर देते हैं अपन, ठीक है। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे की साइड पर ये सारे यहाँ पर कुछ मसाले जो कम यूज़ में आते हैं बट हैंडी हो तो ज़्यादा अच्छा है, कुछ स्पेशल बनता है तो इन चीज़ों की यूज़ होती है। सारे गरम मसाले मैंने यहाँ पर इस तरीके से, तो ये सारे ग्लास जार है जो मैंने डी मार्ट से लिए हैं। एंड ये तो हनी की बॉटल है तो मैंने इस तरीके से इसे रीयूज़ किया है। उसके बाद हम इस साइड पर आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ऑयल वगैरह रख रखे हैं, तो इस तरीके से ऑयल बॉटल वगैरह में मैंने रख रखा है। ये ग्लास की है, ये मैंने मीशो से मंगवाई थी जो काफ़ी अच्छी है, एक साल हो गया है इसे यूज़ करते हुए। यहाँ पर मैंने एक ट्रे रख रखी है थोड़ी हैंडी सी, अचानक से कोई गेस्ट आ जाए तो। एंड उसके बाद यहाँ पर कुछ डेकोरेशन, <laughs> प्यारी प्यारी सी लेडी बग, तो ये स्टोन है, आप इस तरीके से छोटे छोटे डेकोरेशन कर सकते हैं। एंड छोटा सा यहाँ पर मैंने ये फ्लावर्स वगैरह रख रखे हैं। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर मैंने एक बास्केट रख रखी है जिसमें मेरी सारी बॉटल्स होती है। अभी तो बॉटल सारी फ्रिज में है, जैसे खाली होगी वो यहाँ पर भर दी जाएगी। अब हम आते हैं ऊपर की साइड पर, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे स्टील के कंटेनर्स है। तो हमारे इंडियन kitchen में ये होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि कम क्वांटिटी में तो चीज़ें होती नहीं है। तो मेरे घर से इतना सामान आता है कि मुझे बड़े-बड़े कंटेनर्स का यूज़ करना पड़ता है। एंड आप देख सकते हैं किसी किसी में मैंने पॉलीथीन लगा रखी है, ये कोकोने का काम है, इसको बहुत जल्दबाजी में निकाला गया है। तो यहाँ पर घी है, यहाँ पर चींटियाँ इतनी हैं कि कुछ चीज़ों में मुझे पॉलीथीन लगा के रखनी ही पड़ती है, जैसे शक्कर है एंड उसके बाद यहाँ पर बहुत सारी मिर्च वगैरह है या घी है, तो इनमें मुझे लगा के रखनी पड़ती है। बाकी चीज़ों में तो ज़रूरत नहीं है बट इसमें लगानी पड़ती है। एंड इधर की साइड पर भी आप देख सकते हैं सारे, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर ग्लास वगैरह रखे हैं जो हैंडी है, झटपट आप ग्लास ले सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक अपनी वाटर कैन रख रखी है, तो यहाँ पर जो पानी है अल्टरनेट डेज़ में आता है तो आपको स्टोर करके रखना होता है। एंड ये वाला एक प्यूरीफायर है, तो हम दो लोग हैं, आराम से ये चल जाता है। उसके बाद हम आते हैं मेरे सिंक एरिया पे, तो यहाँ पर ज़्यादातर बर्तन वॉश नहीं होते हैं, बाहर की साइड पर एरिया है, वहाँ पर मेरी हेल्पर वॉश करती है। तो यहाँ पर कुछ नॉन स्टिक बर्तन या कांच वगैरह के तो मैं वॉश करती हूँ, तो इसलिए ये इतना क्लीन रहता है। ये सोप जो डिस्पेंसर है मुझे काफ़ी अच्छा लगा, आपके kitchen में इसको ज़रूर होना चाहिए।
उसके बाद हम आते हैं इस वॉल पर, तो ये मेरे kitchen का हीरो है। आ, तो ये काफ़ी अच्छी लग रही है, मैंने इसे थोड़ा सा कैफ़े लुक दिया है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपना सिंगल डोर फ्रिज रख रखा है। तो यहाँ पर मैंने अपने जो फ्रेंड्स हैं उनका फ़ोटो लगा रखा है। फ्रेंड्स आपके पास सबके करीब होना चाहिए। एंड कुछ fridge magnet मैंने DIY किए हैं जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। एंड कुछ फ्रिज जब कभी हम कहीं घूमने जाते हैं, जैसे हम आगरा गए थे, हम उदयपुर गए थे, गोवा गए थे, तो वो fridge magnet भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। एंड ये सिंगल डोर फ्रिज है, दो लोगों के हिसाब से अभी काफ़ी चल जाता है। एंड उसके बाद हम आते हैं फ्रिज के ऊपर। तो फ्रिज के ऊपर मैंने कोई फ्रिज कवर स्प्रेड करके नहीं रखा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये कार्डबोर्ड से बनाया था। उसके बाद ये एक DIY tray है, उसके बाद ये DIY है। तो ये सारी चीज़ें आपको ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगी मेरे kitchen में। जो डेकोरेशन स्टफ़ है वो मैंने अपने हाथों से बनाया है, तो ये काफ़ी सुंदर लगता है, काफ़ी सुंदर लगता है। उसके बाद आप देख सकते हैं इसके पीछे मैंने अपना सैंडविच मेकर रख रखा है, तो जब कभी मुझे ये यूज़ करना होता है तो मैं इसे बाहर निकाल लेती हूँ। एंड उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ डेकोरेशंस है, तो ऊपर लगा हुआ है kitchen the heart of the home. तो kitchen हमारे घर का हार्ट है, तो उसे बहुत अच्छे से क्लीन रखिए, organize रखिए। तो यहाँ पर कुछ मैंने फ्रेम्स बना रखे हैं, ये कार्डबोर्ड पे बने हुए हैं और ओ एच पी शीट से मैंने इसे कवर कर रखा है। वन ईयर इन्हें भी हो गया है, अभी तक वैसे के वैसे हैं। बस आपकी अपना जो हैंड टॉवल है बस घुमा दीजिए, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं एंड नए लगते हैं। एंड साइड में आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से फ्लावर वगैरह हैंग कर रखे हैं, तो ये वॉल भी काफ़ी सुंदर लगती है। उसके बाद हम आते हैं इस वॉल पर। तो ये जो वॉल है मैंने आपको डेडिकेट किया है क्योंकि मैं और कोको ना चाय लेते हैं ना कॉफ़ी लेते हैं, तो इस वॉल पर आप लोगों का पूरा हक है। जब कभी आप आएंगे तो आपके लिए चाय या कॉफ़ी बनाई जाएगी, मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था। तो यहाँ पर आपके हैं टी शुगर कंटेनर्स। तो ये जो टी शुगर कंटेनर्स है ये काफ़ी अच्छे हैं, मैंने अमेज़ोन से मंगवाए हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक कैबिनेट है। तो मेरे kitchen में कोई भी कैबिनेट नहीं है, ना कोई पेंट्री वगैरह, तो मुझे इस तरीके से अपने kitchen को organize करना पड़ता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं इस वॉल पर ये है कॉफ़ी बार। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मैंने स्टैंड है, ये जो वॉल हैंगिंग है, ये मैंने पिछले साल DIY किया था। ये वुडन है तो उस पर मैंने प्रिंट किया था, डेकोपेज किया था एंड अपने सारे जो मग है इस तरीके से हैंग कर दिए। तो ये काफ़ी अच्छा लगता है। अपने kitchen में आप कुछ चीज़ें डिस्प्ले कीजिए, बहुत अच्छा लगता है। एंड उसके बाद हम आते हैं ये वाले वॉल decor पे। तो यहाँ पर लिखा है हैप्पीनेस is home made. तो आपकी खुशी आपके घर से है, तो आप अपने घर को बहुत अच्छे से डेकोरेट करके रखी है। एंड यहाँ पर एक मैंने केटल रख रखी है पानी वगैरह गर्म करने के लिए, झटपट हो जाता है। तो उसके बाद आता है मेरा फेवरेट वॉल हैंगिंग, ये मेरा फ़ोटो। तो यहाँ पर कोको और मैं हूँ। तो ये मैंने अपना प्री वेडिंग हुआ था, प्री वेडिंग शूट, तो उस टाइम पर क्लिक करवाया था। एंड ये मेरे kitchen के साथ बहुत अच्छे से जाता है, तो मैंने इसे यहाँ पर हैंग किया है। कुछ मेमोरीज़ आपको अपने घर में कहीं पर भी ऐड करते रहना चाहिए ताकि आप जब भी देखें तो आपको पता चले कि आपने कितना अच्छा टाइम स्पेंड किया है। उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर नीचे की साइड पर। तो यहाँ पर मैंने एक कैबिनेट रखा है, ये मेरा रिसेंट परचेस है जिसे अपने kitchen में मैंने ऐड किया है। तो आपको पता है मेरा non-modular kitchen है, तो मेरे पास कोई कैबिनेट नहीं है, तो इस तरीके से मैं अपने kitchen को organize रखती हूँ। तो पहले मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने इसमें क्या रख रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी सारी क्रॉकरी वगैरह मैंने यहाँ पर रख रखी है, सारे मग वगैरह, चाय या कॉफ़ी पिए या नहीं पिए, क्रॉकरी ज़रूर है मेरे पास बहुत सारी। तो अभी भी मैंने बहुत सारी ओपन नहीं की है। नीचे की साइड पर आप देख सकते हैं खाने पीने की कुछ चीज़ें हैं, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें तो मैं डब्बों में रखती हूँ, कुछ चीज़ें हैं जो मैंने यहाँ पर रख रखी है। तो और आप देखेंगे कि kitchen में ऐसा ज़रूरी नहीं कि हर जगह आप बहुत फैंसी चीज़ें रखें, कुछ काम की चीज़ें भी आपको अपने kitchen में रखना होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे सारे क्लीनिंग जो kitchen से रिलेटेड है वो मैंने यहाँ पर रख रखे हैं। और इस कोटी में मेरे सारे पॉलीथीन्स वगैरह रख रखे हैं, मैंने बड़े-बड़े थैले वगैरह रख रखे हैं। तो ये एरिया है। ये जो वॉल है पूरे kitchen में मेरी फेवरेट है, तो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। एंड ये जो वॉलपेपर है मैंने अमेज़ोन से मंगवाया था, मुझे लगता है हर किसी को ये वॉलपेपर स्क्रॉल करते हुए दिख ही जाता होगा। तो ये बहुत अच्छा सा कैफ़े लुक देता है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो आप देख सकते हैं मेरा जो kitchen है वो non-modular kitchen है। तो मैंने इस तरीके से कर्टन स्टिच करके, अपने हाथों से स्टिच करके मैंने यहाँ पर हैंग किए हैं ताकि एक अच्छा लुक आए। एंड ये जो चेक्स पैटर्न है काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस तरीके से मैंने अपने kitchen को मैनेज कर रखा है। ज़रूरी नहीं है कि आपका kitchen मॉड्यूलर हो तभी आपका kitchen अच्छा लग सकता है। आप non-modular kitchen को भी अपने वे में बहुत अच्छे से organize करके डेकोरेट करके रख सकते हैं। तो यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से मैंने इस तरीके से पार्टीशन कर रखा है, तो आप इसे इस तरीके से ओपन कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैंने प्याज आलू वगैरह नीचे रख रखे हैं। एंड यहाँ पर मेरा आटा है। नीचे के साइड में आप ये जो कोटी देख रहे हैं ये पूरी इसमें मेरी दाल है। तो इस तरीके से मेरे घर से बहुत ज़्यादा सामान आता है, तो मुझे बड़े-बड़े, जो कोटी वगैरह या कंटेनर है यूज़ करना पड़ता है। एंड उसके बाद हम आते हैं इधर की साइड पर।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी बड़े बड़े कंटेनर्स मैंने रख रखे हैं इस तरीके से। तो यहाँ पर मेरे सारे जो कुकर है मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं। एंड उसके बाद आप पीछे देख रहे हैं यहाँ पर भी सारे मसाले हैं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी होती है तो मुझे इस तरीके से बड़े बड़े कंटेनर्स यूज़ करने पड़ते हैं। एंड आप देख रहे हैं नीचे की साइड पर आलू की चिप्स है जो मेरी मम्मी ने मुझे पहुंचाई थी, अभी तक यूज़ कभी हो पाती है, क्या करें। तो मेरे घर आलू वगैरह भी लगाए जाते हैं तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में चिप्स बना ली जाती है, तो इस तरीके से रहती है। हम आते हैं इधर की साइड पर, तो ये कुछ ज़्यादा फैंसी नहीं है यहाँ पर। आप देख सकते हैं दो मेरी जो गैस टंकी है यहाँ पर रखी हुई है एंड यहाँ पर एक ऑर्गेनाइज़र है चुटपुट सामान रखने के लिए इधर की साइड पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर स्टेनलेस स्टील की अगेन एक रेक यूज़ करी है बड़ी वाली, ताकि मेरे जो नॉन स्टिक बर्तन, यहाँ पर मेरे जो ग्राइंडर के जो कंटेनर्स वगैरह जो बोलते हैं ना जार वगैरह, वो मैंने रख रखे हैं। एंड यहाँ पर ये मैंने सारे जो लिड वगैरह इस तरीके से बास्केट पे रख रखे हैं, कढ़ाइयाँ हैं, तो ये बास्केट वगैरह भी मैंने यहीं रख रखी है। तो पहले ये जब मेरे पास रेक नहीं थी तो बहुत ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम होती थी, तो ये वाली रेक बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। यदि आपका non modular kitchen है तो आप इस तरीके से अपने बर्तनों को अरेंज कर सकते हैं। छोटी छोटी टिप्स है बट बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है आपके kitchen को organize करने में। एंड उसके बाद यहाँ पर कुछ ज़्यादा फैंसी चीज़ें हैं नहीं, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आ, अपने डस्टबिन वगैरह रख रखे हैं, तो कुछ ज़्यादा वहाँ खास है नहीं दिखाने के लिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक नीचे की साइड पर मेट रख रखा है, जब कभी यहाँ पर आप वॉश करो अपने बर्तन वगैरह तो पानी वगैरह गिरे तो गंदा ना हो नीचे फ्लोर, एक यहाँ पर रख रखा है। तो इस तरीके से मेरा kitchen दिखाई देता है। Non modular kitchen होते हैं उनकी इस तरीके से रेक होती है, तो आप देख सकते हैं ऊपर की साइड पर पूरे प्याज रखे हुए हैं, यहाँ से वहाँ तक पूरे प्याज भरे हुए हैं। ठीक है, तो एक कट्टा लाके यहाँ पर हम इस तरीके से खुले में रख देते हैं, तो ये बड़ी रेक काम में आ रही है। तो ये भी मेरे घर से, मेरे खेत के ही प्याज है, तो ये आराम से आठ दस महीने चल जाएंगे हमको।
आज का Kitchen Tour video आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इस kitchen को बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है मुझे organize और डेकोरेट करने में। यदि आपको लगता है इस चैनल से आपको कुछ सीखने को मिलता है, आपके घर में कुछ इम्प्लीमेंट होता है, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरीके के home decor makeover videos देखने के लिए। हो सकता है आपको और भी अच्छे ज़्यादा वीडियोस आगे देखने को मिले, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहें। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के home decor के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए। Bye bye.